Hello friends, welcome back to my channel. जैसा आप सभी को पता है, christuniversity को तीन तारीख को मैंने ऑलरेडी आपको बताया था एक वीडियो में कि आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे पीजी कोर्स वाले बच्चों के लिए। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं अपना रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं फॉर एकेडमिक सेक्शन 2022 के लिए। फॉर तो आपके लिए मैं बता देती हूँ कि अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, मैं वो बताऊँगी आपके लिए। नेक्स्ट मैं बताऊँगी कि अगर आप christuniversity में एडमिशन लेते हैं तो आपके लिए क्या बेनिफिट है, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे ही आप christuniversity लिखेंगे तो उसके बाद आपको मतलब उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आप जाएंगे तो उधर पे आपको डायरेक्ट ही मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन के लिए। पीजी प्रोग्राम वालों के लिए स्टार्ट हो गया, तीन तारीख से स्टार्ट होना था एंड वो स्टार्ट हो चुका है। एंड फॉर एमबीए वालों के लिए जो जो एमबीए में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, तो आप जाके देख सकते हैं। मैंने आपको उधर पे भी बता दिया, आप देख सकते हैं, ऐसा आपके लिए मिलेगा इंटरफेस। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको फिर अपना रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि christuniversity, जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगर आपका ये टारगेट नहीं है तो आपका ये टारगेट होना चाहिए, तो आप इसको भी टारगेट बनाइए। एंड आप, आप जैसे CUCET का एग्जाम देंगे, CUCET बच्चे अगर CUCET का एग्जाम देंगे तो आप christuniversity का एग्जाम भी दे सकते हैं। फिर मैं बता देती हूँ कॉमन चीज़ जो CUCET में है एंड christuniversity में है वो है एप्टीट्यूड वाला सेक्शन। आपको एप्टीट्यूड christuniversity में भी पूछा जाएगा एंड एप्टीट्यूड वाला सेक्शन आपको CUCET में भी पूछा जाएगा। तो अगर आप किसी भी एक एग्जाम की तैयारी करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप christuniversity के एप्टीट्यूड के सेक्शन की तैयारी करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो CUCET वाला भी आपका तैयार हो जाएगा। और अगर आप CUCET का तैयार करते हैं तो आप christuniversity का एग्जाम भी दे सकते हैं एप्टीट्यूड वाला सेक्शन को। थोड़ा बहुत आपके लिए अलग दिख सकता है एग्जाम पैटर्न में, जो एप्टीट्यूड वाले जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें वो थोड़ा शायद डिफिकल्टी लेवल अलग हो और इसका डिफिकल्टी लेवल अलग हो। बट अगर आप किसी भी एक एग्जाम की तैयारी करते हैं, एप्टीट्यूड सेक्शन तैयार करते हैं, तो बाकी यूनिवर्सिटीज़ के भी एप्टीट्यूड वाला सेक्शन आपका तैयार हो जाता है। तो अगर आपका भी ये टारगेट नहीं है तो आपका christuniversity टारगेट होना चाहिए। एंड अगर आप कोई भी डिफिकल्टी फेस करते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में तो आप मुझको comment सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगी। और अगर आपको कोई भी डाउट है christuniversity को लेके तो आप मुझसे वो भी पूछ सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो plz like, comment and subscribe करना ना भूलें। And thanks for watching my video.